छोले कुल्चे बनाने के लिए मैंने मटर ली थी इसको मैंने दो गुंटे पहले पानी में सोब करने के लिए रख दिया था उसके बाद फिर बॉयल कर लिया हलका सा नमक डाल कर इसके बाद चॉप्ट टमाटो लेरियों में चॉप्ट अनियन है इसको इसके अंदर मिक्स करे इसके बाद कुछ मसाले आड़ करने हैं जैसे कि मैंने लिया है रैड चिली पाउडर सॉल्ट अकॉर्डिंग टेस्ट टू टेबल स्पून लैमन जूस आप इसमें कलर के लिए अमचूर में एक चमच अमच पानी गळाँ इसमें डाल सकते हो उससे कलर बहुत अच्छा आता है और यह मैंने लिया है हाप टेबल स्पून गरम मसाला आप चाट मसाला भी यूज कर सकते हो या फिर इसका थोड़ का वो भी उस कर सकते हो पर मैं घर में सिंपल बना रही हूं तो मैं इसी तरीके से बनाते हूं कई बार होते हैं हमारा खाणा बनाने का मन नहीं करता ठक्के हुए होते हैं तो बहुत ही easy recipe है बहुत ही जल्दी बन जाती है इसके बाद जो कुल्चे थे हुँ मैंने रिडिमेट यूज करें घर में नहीं बनाए मार्कित से लाके सिर्फ उसको तवे पर सेखा है एक तवालिया है उसमें गी आड़ करना है और अच्छी तरीके से सेख लेना है दोना तरब से इससे यह बहुत ही सॉप्ट हो जाएगा तो डिनर की एक्तम क्विक रेसिपी है कभी आप बहुत टायट फील कर रहे हूं तो आपके ट्राय कर सकते हूं इससे पेट भी अराम से भर जाएगा और ज्यादा मेहनत भी नहीं लगीगी आपको यह वीडियो पसंद आई होगी गी की जिगर चाहो तो आप बटर भी यूज़ कर सकते हूं जब यह दोनों तरफ से अच्छी तरीकी से सिख जाए तब आप इसको खाने के लिए यूज़ कर सकते हूं यह बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा तो जरूरी नहीं है कि हम इसका डो लगाएं क्यूंकि उसमेरा बहुत टाइम कंजूमिंग होती है यह चीज़ इसका डो लगा पहले फिर उसको रेस्ट करने के लिए थोड़ी देर रखो अगर आपका तुरंद खाने का मन है तो आप इस तरीके से भी खा सकते हूं थैंक यू